कहा जा रहा है कि राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत अपना पहला मंत्रिमंडल विस्तार करने जा रहे हैं। राजनीति में यातायात के नियम दुर्घटना से देरी भली नहीं चलती है, यहाँ तो बस यही चलता है, मत चूको चौहान। इससे पहले कि कुछ बिगड़ जाए, जल्दी से जल्दी जो छह विधायक बहुजन समाज पार्टी के कांग्रेस में शामिल हुए हैं, उन्हें वफादारी से नवाजा जाना है। कहा जा रहा है कि जो छह विधायक बहुजन समाज पार्टी के कांग्रेस में शामिल हुए हैं, उनमें से दो या तीन को राज्य मंत्री बनाया जा सकता है और बाकियों को संसदीय सचिव के पद से नवाजा जा सकता है। राज्य में अशोक गहलोत बेहद मजबूत हो गए हैं। अब उनके पास बहुमत से 20 से ज़्यादा विधायकों का समर्थन प्राप्त है। यानी बदली हुई परिस्थितियों में कांग्रेस के उप मुख्यमंत्री और प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष Sachin pilot की तुलना में अशोक गहलोत अब ज़्यादा मजबूत हैं। अब Sachin pilot के पास बार्गेनिंग पावर भी कम बचा है, क्योंकि उनके पास जितना विधायकों का समर्थन प्राप्त है उससे ज़्यादा कहीं अशोक गहलोत के पास है। लिहाजा अशोक गहलोत सोनिया गांधी से मिलने जा रहे हैं और वहां पर कहा जा रहा है कि वो मंत्रिमंडल विस्तार की हरी झंडी लेकर आएंगे। स्थानीय निकाय के चुनावों से पहले निगम और बोर्ड में राजनीतिक नियुक्तियां भी होने जा रही हैं, उसके लिए भी सोनिया गांधी से चर्चा की जाएगी। इसमें भी कहा जा रहा है कि बहुत सारे जो एसोसिएट कांग्रेस के विधायक हैं, यानी जो निर्दलीय कांग्रेस का के साथ दे रहे हैं, उन्हें निगम और बोर्ड में स्थापित किया जाएगा, उनको निगम और बोर्ड में पदों से नवाजा जाएगा। कहा जा सकता है कि जिस तरह से कांग्रेस ने बहुमत जुटाया है और उस बहुमत को जुटाने में जिन लोगों ने मदद की है, उनको राजनीतिक पदों से लाभान्वित किए जाने के, के का वक्त अब आ गया है। इसलिए कि स्थानीय निकाय चुनाव अगले महीने से शुरू होने हैं और वहां पर कांग्रेस चाहती है कि मजबूत होकर उभरे। कहा जा रहा है कि अभी राज्य मंत्रिपरिषद में 25 मंत्री हैं, जिसमें पाँच की जगह और बाकी है, यानी पाँच नए चेहरे और शामिल किए जा सकते हैं। ये भी कहा जा रहा है कि दो से तीन मंत्री जो मौजूदा मंत्रिमंडल में शामिल हैं, उन्हें ड्रॉप भी किया जा सकता है, उनकी जगह दो तीन नए चेहरे भी शामिल किए जा सकते हैं। इन सारी संभावनाओं के बीच कांग्रेस के अंतरिम राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी से अशोक गहलोत की मुलाकात होने वाली है। उसके बाद ही इसकी पूरी रूपरेखा तय होगी। शरद कुमार, राजस्थान आज तक।